साथियों, हरे कृष्ण जी ने आजादी की लड़ाई के ऐसे अनेकों अध्यायों से हमें परिचित कराया है, जिनसे Odisha को लेकर बोध और शोध के नए आयाम खुले हैं। पाइक संग्राम, गंजाम आंदोलन और लारजा कोल आंदोलन से लेकर संबलपुर संग्राम तक Odisha की धरती ने विदेशी हुकूमत के खिलाफ क्रांति की ज्वाला को हमेशा नई ऊर्जा दी। कितने ही सेनानियों को अंग्रेजों ने जेलों में डाला, यातनाएं दी, कितने ही बलिदान हुए, लेकिन आजादी का जुनून कमजोर नहीं हुआ। संबलपुर संग्राम के वीर क्रांतिकारी सुरेंद्र राय हमारे लिए आज भी बहुत बड़ी प्रेरणा है। जब देश ने गांधी जी के नेतृत्व में गुलामी के खिलाफ अपने अंतिम लड़ाई शुरू की, तो भी Odisha और यहां वहां के लोगों उसमें बहुत बड़ी भूमिका निभा रहे थे। असहयोग आंदोलन और सविनय अवज्ञा, ये ऐसे आंदोलन थे, वहां से लेकर के नमक सत्याग्रह तक पंडित गोपबंधु, आचार्य हरिहर और Harekrushna Mahtab जैसे नायक Odisha को नेतृत्व दे रहे थे। रमा देवी, मालती देवी, कोकिला देवी, रानी भाग्यवती, ऐसी कितनी माताएं बहनें थी जिन्होंने आजादी की लड़ाई को एक नई दिशा दी थी। इसी तरह Odisha के हमारे आदिवासी समाज के योगदान को कौन भूल सकता है। हमारे आदिवासियों ने अपने शौर्य और देश प्रेम से कभी भी विदेशी हुकूमत को चैन से बैठने नहीं दिया। और आपको शायद पता होगा, मेरी एक कोशिश है कि हिंदुस्तान में आजादी की जंग में आदिवासी समाज का जो नेतृत्व रहा है, भूमिका रही है, उससे संबंधित उन उन राज्यों में जहां पर उस प्रकार के भावी पीढ़ी के लिए एक म्यूजियम वहां बनना चाहिए। अनगिनत कहानियां हैं, अनगिनत त्याग और तपस्या की, बलिदान की वीर गाथाएं पड़ी पड़ी है। कैसे वो जंग लड़ते थे, कैसे जंग जीतते थे, लंबे अरसे तक अंग्रेजों को पैर नहीं रखने देते थे अपने बलबूते पर। ये बातें हमारे आदिवासी समाज की त्याग तपस्या के गौरव को आने वाली पीढ़ी को बताना बहुत जरूरी है। इसलिए कोशिश है कि पूरे देश में आदिवासी समाज का आजादी के जंग में नेतृत्व, उसको अलग से उजागर करके लोगों के सामने लाने की जरूरत है। और कई अनगिनत कहानियां हैं जिसकी ओर शायद इतिहास ने भी अन्याय किया है। हमारे जैसा हम लोगों का स्वभाव है, जरा तामझाम वाली चीजें आ जाए तो हम उस तरफ लुढ़क जाते हैं और इसके कारण ऐसी तपस्या की बहुत बातें होती हैं, त्याग की बहुत बातें होती हैं जो एकदम से उभर करके सामने नहीं आती है, तो प्रयास करके लाना होता है। अंग्रेजों भारत छोड़ो आंदोलन के महान आदिवासी नायक लक्ष्मण नायक जी को हमें जरूर याद करना चाहिए। अंग्रेजों ने उन्हें फांसी दे दी थी। आजादी का सपना लेकर वो भारत माता की गोद में सो गए थे।